नाभा में पंजाब पावर कौम लिमिटेड की लापरवाही को लेकर एक बड़ा मामला सामने आया है तरसल गाव रखड़ा के रहने वाली अमरीक सीन जिसका घर बिल्कुल छोटा सा है और सिर्फ एक कमरे में ट्यूब लाइट जल रही ही को पावर कौम लिभाव ने 12,000 का बिल थमा दिया और साथ ही बिल ना भरने की कुछ म्याद बीत जाते ही उसका बिजली कनेक्शन काड़ दिया गया अमरीक सीन बेहत गरीब परिवार से सबंद रखता है उसके परिवार में उसके अलावा पतनी और एक आठ साल का बच्चा है अमरीक सीन पिछले तीन साह से अधरंग की बिमारी से पीडित है मामले को लेकर गाव के लोग मदद को लेकर सामने आये हैं आज गाव की पंचायत और स्थानिय निवासियों ने पीडित अमरीक सीन के घर का बिजली कनेक्शन वहां से गुजर रही लाइन के साथ जोड दिया ताकि इस गरीब के घर में रोशनी हो सके करते हैं मामले पर गाउं के पूर्व सरपंच इंदर जी मेजर सी ने कहा कि पंजाब सरकार गरीबों के साथ की अपने वादे पूरे करे ये बहुत गरीब परिवार है और बीमारी के कारण आर्थिक हारत काफी खसता है जो कई तरह की परिशानियों से जूज रहा है एक कमरे में लाइट होने के बावजूद विभाग ने इसको 12,000 क गाउं के लोगों की तरफ से ही जोड़ा गया है ताकि ये गरीब परिवार अंधेरे में न रह सके विभाग अपनी गल्ती को सुधारे और इस तरह जारी किया बिल वापस लेकर इसका कनेक्शन फिर से दुबारा जोड़ा जाए जो सरकार दा ही हाला है देखो मलाजमा दी पर सरकार दे ये इना बुरा हाला है भी तुसी देख साथे हो भी ये बंदे तो बोल्या चाजना नहीं जा रहे हा जो एदा राशन पाणी दा प्रबंदा ओभी पेंड़ कर रहे हा नगर कर रहे हा सारे कठे हो के इनु उचरे नु दुद पाणी रूटी सारा कुछ दे द पर मेंनु दा लगनी रहा कुपला थोड़े संब नहीं है हुने गरीब बंदा दो कामरे ने कच्छा मकान है दा प्लास्तर होया नहीं ते ये बंदे दा कनेक्शन कटता हुना सी सारे पेंड़ने कठे हो के सलाह कीती है नाल साथे मजूदा सरपान साहब घड़े ने भी जे पर पेंड़ने कठे हो के सी उन्हें सोचया बेरा सरकार वलो लो कोई हिला होदा नहीं असी पंचयत वलों अपना स्टीड लेट ना मीटर लगया है असी साधी पंचयत वलों असी नूं कनेक्शन देने जा रहे हैं तांजोए दे कारच्य रोशनी हो सके आपर काम बलो बद सब्सक्राइब के प्रवांद करता सो नाली पेंड़ा नमा रखड़ा उत्ते वी बाई है यार के प्रवार में तेन्न मेंबर नेड़ों मंजेते पैनी आहला था प्रवां सरकार आंदी नाभा से तरुन मेहता की रिपोट अगला प्रवां प्रवां